उठो पूर्णा, शीग रही यश्वदा के यहां पुत्र का जन्म होगा नक्षत्रों की गपी से उत्पन, संकेतु को देखो इतने विशेश कारे के लिए इनका चुनाओं ये देवी कौन है प्रभू? ये मेरे भविश्य में होने वाले गुरू, बहारिशी संदीपने की माता है देवी अपने ज्ञान के कारण गोकुल वासियों की श्रद्ध है यहें यदि मेरे आगमन की सूचना मैया यशोदा को ये देंगी तो ही मैया विश्वास करेंगी ये ज्ञान के विश्वास करेंगी ये सूदाब मैं तुम्हारी गयाथा समझ रहो पर खाना छोड़ना अच्छे बात ना है स्यारी तुम्हारी पोकार अवस्य सुनेंगे वारोसा रखो लो पर जो कहाले अग्वान सहाट करना सही बात ना है ये सूदा वुके प्यासे रहे टान देने है क्या ये सूदा होने वाली मैया को अपने स्वास्त का विश्वास्त अग्वान से इस द्यान रखनों चाहिए रोलनी नक्षत्र में जब सूर्य सीह राशिका होगा और चंद्र प्रशब राशिका तब मध्यरात्री तेरे लल्ला का जनम होगा इस वर्सों में कभे किसी रिसी मुनी किसी ग्यानी ने हमें ऐसी आज पहली बार हमें इस पस्ट आशवासन बिलो हैं कि बहुत बहुत धन्यवाद उसका पूर्णा पसी बहुत बहुत धन्यवाद कि ना मोसी को धन्यवाद ना देते लाली मोसी से आशिरवाद लेते हैं ला लड़ू ला खाल अब तुझे केवल उस सण के प्रतीक्सा करनी है मैं मैया बनने वाली हूँ सुना अपने मैं मैया बनने वाली हूँ आप बाबा बनने वाले प्रिष्णों के उत्तर दे दी नारायन में चलो अब शीक्रता से भोजन कर लो मैं जारी हो रोईनी जिची को बताने अरे पर भोजन पूर्ना मोसी जो कह देती है वह हो के रहतो है अरे प्रिष्णों के अरे प्रिष्णों के रहतो है यह जो गूर्ना मोसी जो उत्तर दे रहतो है कर दो कर दो कि रोईने जीजी आरे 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 मैं महिया बनने वाली हूं ललाओं को रहा है क्या उने माची ने बताई अब अपने अंच का निर्मान करने का समय आ गया युरी आरे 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 Krishnan, Krishnan, Krishnan विष्ण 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 सत्य में श्रीमन नारायन की मईया बनने वाली हो ये शोदा ने स्वप्न में जो देखा था सांसारिक माया की कारण वो उस पर विश्वास करने में असमर्थ थी मुझे भरोसा ना हो रहा है जे तो संभावी ना है मैं स्रीमन नारायन की मईया कैसे बन सकती हूँ परंतो स्वप्न इतना सच्छा इतना वास्त्विक था ये सुधा ऐसा अलगो जैसे सप्न ना है सच्की परच्छाई आप मेरे वो भास कर रहे हो ना कर दो कल तक तो जे भी ना पता था कि मैं कभी मईया भी बन पाऊंगी किना और आज आप कह रहे हो कि स्रीमन नारायन स्वायम मेरी कोक से जनम लेंगे नाना ऐसे उल्टे चीदे बिचार मेरे मन में मती डालो आप मैं तो साधारन सीस्त्री हूं जो बस एक सामान्य सी मईया बनना चाहती है मुझे तो बस एक सामान्य सालल्ला चाहिए चोटा नटखण त्यारा सब मेरा बाल गोपा है मेरा लाडला होगा वो मेरा राज दूलारा मेरे आखों कतार मैया यशुदा और बाबा नंद का वादसल्य प्रेम इतना अधिक था कि उनका मन इस अध्भुद घटना पर विश्वास करने को तैयार ही नहीं था जिस स्वप्न को सत्य समझना था उसे मिध्या मान कर फुला दिया उन्होंने किन्तु श्रीमन नारायन को आना ही था स्वप्न साधार करने वाले को ही तो भगवान कहते हैं वसुदे वसुदं देवं पत्सचालंद वर्धनं यशोट परवानंदं वसुदे वसुदं देवं पत्सचालंद वर्धनं वसुदा परवानंदं रिष्णम अन्ने जगत गुरुम रिष्णम अन्ने जगत गुरुम माता देव की आपको जन्द दिने वाली है इसलिए उनके गर्प में आपके अंश का समाज आना सर्वता उची थी है किन्तो मैया यशोदा के रिदाय में आपने अपने अंश का एक भाग स्थापित किया है इसका अवश्य ही कोई ना कोई कारण होगा मेरे अंश के ये दोनों भाग तन और आत्मा है देवी माता देव की मेरे तन को जन्देंगी किन्तो मेरी आत्मा का जन्द मैया यशोदा के हिर्दय से होगा जब मैया प्रथम बार मुझे अपने हाथों में थामेंगी मेरे अवतार की आत्मा और तन एक दूसरे से जा मिलेंगी और तभी मेरा अवतार पूर्ण होगा मैं और यशोव मती मैया एक दूसरे के साथ खृदय से जुड़ेंगी इसलिए समस्त संसार में हम दोनों की जोड़ी एक माता पुत्र की अध्पुत जोड़ी के रूप में जानी जाएगी अच्छे कर्म करने जाएगी वाला व्यक्ति भले ही कितनी भी विपत्तियों से क्यो न घिरा हो वो शान्ति पूर्ण गहरी निद्रा में सो पाने में सक्षम होता है किन्तु यदि कोई व्यक्ति तुष्ठ हो प्रूर अत्याचारी हो या चोरी हिंसा हत्या जैसे जगहन्य अपरात करता हो तो फिर भले ही उसके पास कितनी भी संपत्ति और शक्ति क्यों न हो वो कभी शान्ति पूर्ण निद्रा में नहीं सो पाता झाल तो झाल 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 अब आप अपने अंच का निर्मान कीजिये देवी, ताकि जब मैं मादा देवकी के आठे पुत्र के रूप में अफ्तार लूँ, तो आप भी मैया येशोदा की पुत्री के रूप में जन ले पाएं। कि बाएं। प्रभु के प्रताप से नौ माह ऐसे बीद गए, मानो बस कुछ शान बीते हो, देखते ही देखते वो शुभ खड़ी मैया यशोदा के लल्ला के चन्म की खड़ी, आ गई भादरपद मा की अष्ठमीती थी स्वामी लगता है प्रसव पेड़ा अरंभ हो गई है तेवकी, संभालो अपिनार को, धीरज रखो जीजी यशोदा, दाइमा रगए लीना क्षटर, रगए लीना क्षटर सूर्य सीर राशी में और चंदर फ्रुषब राशी में जही तो है, अधर्म के विनाश और धर्म की स्थापना के संकेर देफी, तुम चंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा जिन तो कैसे स्वामी, ताया की दल्वार की धार, विनाश की बिजली बनकर, मेरे आखों के सामने चमक रही है देफी, तुम विश्राम करो दुर्जन, जाओ, फिर से देखो, मुझे पल्पल का समचार जाहिए जैसे ही मेरा पुत्र, पेरी सुरक्षित को चोड़ कर, इस संसार में आएगा आया कंस, मेरे ममता को मिले इस पर्दान को उससे चील लेंगे चिंता मत करो देफी, ये हमारा आठवा पुत्र है यदि हमारे जीवन में कंस के दिये दुखों की धूप है, तो श्री हारी की भक्ती की छाया भी है आकाश्वानी का स्मार्ण करो आप स्मारण कीजे, कि इतनी क्रूटदा से बाया ने हमारी समे संतानों का जीवन प्रारम होने से पहले, उनको नश्ट कर दिया मुझे बह लग रहा है कहीं, कहीं में इसे भी नखो दूँ आप और प्रतिक्सान आओ पाएगे, मुझे आप और प्रतिक्सान आओ पाएगे हम यशोधा को खोदेंगे, नन्द भाया किदी संतान का जन्म शीग्रही नहीं हुआ थो वो अत्याधिक पीडा में है वैज्जी ने जो प्रिसव की घड़ी बताई थी वो भी कबकी बीच चुकी है भावी, आप दाइमा से कहियो कि मेरी पत्नी और संतान को बचाने की हर संभव जिस्ता करें अजही प्राफ्थना नाराहेंट से करतें अंदिर जारो प्रभु, मैया योगमाया को जन्म क्यों नहीं दे रही है मेरा ही तो शक्ती तत्व है योगमाया वो तभी जन्म ले सकती है जब मेरे आठवे अवतार श्री प्रिष्ण का जन्म होगा तो प्रभु, अब आपको किस बात की प्रतिकता जब निशित प्रहर कान्त होगा और शुन्यकाल का प्रारंग तभी तो ओगो जेंतियों लल्ला की जन्म का योग बस, अब कुछ जिक्षण आओ बसुप जो जन्म का प्राणि आरे मुरारी नेनादनारा ये नवासु देवा स्री कृष्टा भूएका आरे मुरारी नेनादनारा ये नवासु देवा इस लुकी सबसे सुबगड़ आ गया प्रारंब हो गया भीव्यसु देवा आरे मुरारी नेनादनारा ये नवासु देवा शेवासु देवासु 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 देवास कर दो कर दो कर दो स्रीक्ष्णा कर दो कर दो कर दो मां है कर दो आद ना शाम स्रीक्रश्णा कर दो मन venge स्रीक्रिष्ण दोगिंदारे बुरानी निनात्य नारा रवस्टेवा निनात्य नारा रवस्टेवा स्रीक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्र है शीर नारायन हम परम सौभाकेशाली है हमारे पुत्र के रूप में आप स्वेम पथारे है यति में कारगा से बाहर होता तो ब्रामनों को दस सहस्त्र गायों का दान करता है कि तु प्रभू मैं बंधन में हूँ प्रभू कंच को जैसे ही आपके आगमन का समाचार ग्यात होगा आपके प्राण हरने वो तुरंत अपनी नगन तलवार लेराते हुए चला आएगा हे दीन देयान आप तो भक्तों के भाय का नाश करने वाले हैं परन्तु प्रती एक शण मेरा भाय और भी बढ़ता जा रहा है मेरे क्रूर भाई ने निरंतर मेरी ममता की हत्या की है जिक्तों अब और नहीं प्रभू आप कोई ऐसी लीला दिखाई ताकि उस पापी को आपके जन्द के विशे में पता ही ना चल पाए आपके इस अलौकिक चतुर्भुच रूप का समाचार उनके क्रोत की ज्वाला को और भढ़का देगा और वो आपका वद्द करने के लिए सेना सहत यहां आ जाएंगे इसलिए है जग्दीश आप समाने बालक के रूप में प्रकट हो जाएंगे ताकि मैं हापको चुपानी की चेश्टा कर सको या मैं कंच को ये विश्वास दिलाने का प्रयास कर सको कि उन्हें आपसे कोई संकट महीं देया कीजे भगवन कि उन्हें आपसे की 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 उन्हें आ माँ, पिता जी, पिछले जन में बारा सहस्त्र वर्षों ता आपने एक कठिन तपस्या की थी मूसलाधार वर्षा, घंगोर आंधी, चिल चिलाती हुई धूप और अस्थिया जमा देने वाली ठंड ठंड सभी कश्ट सहे थे आपने केवल इसलिए कि आप मुझे पुत्र रूप में प्राप्त कर सकते और आज जब मैं आपके सामने हूँ तो आप कंज के भाई से व्याकुल हैं और पुत्र के रूप में एक सामान्य बालक चाहते हैं मेरे मातापिता होने के नाते हैं आपकी इच्छा का पालन करना मेरा कड़ता हुआ है ना एक सामान्य बालक का रूप धारन करन तो आपको मेरे लिए चिंतित होने की और कंज से भाईभीत होने की आवशकता नहीं है मेरा जर्म प्रित्वी पर धर्म को पुना स्थापित करने के लिए ही लुआ है किन्तु अभी समय कम है कि एशोदा राने के चेतना जा रही है जहीं के प्रानों के लिए सुबसंकित नहीं है यशोदा आखे खुली रखो यशोदा यशोदा आखे खुली रखो झाल झाल पिताजी, इससे पहले की कंस यहाँ है, आप मुझे लेकर यमुनापार चले जाईए, और वहाँ गोकुल में अपने भाई, नंद के सनरक्षन में मुझे छोड़ जोड़, उनके यहाँ जन्मी पुत्री को यहाँ ले आई, उसके प्राणों की चिंता मत कीजिए मा, जो हो र अब जाईए, पिताजी, शेगरता कीजिए, अब जाईए, पिताजी, शेगरता कीजिए, प्रभु, क्या करना है, यह तो आपने प्रेटा कीजिए, आपने आपने इताउ, आपने दो आपने ऐगरता कीजिए, जो हो राभु, क्या करना है, यह तो आपने बता दिया, किन्तु कैसे करना है, यह नहीं बताया, पेडियों में जखड़ा हुआ, कारागाह से पाहर कैसे जाओंगा, यह शोदाब, बस थोड़ी देर और देरे रखो, आप और प्रतिक्षा हो पाएगे मुझसे, आप और प्रतिक्षा हो पाएगे, अब औ प्रतिक्षा, आपको पैरने भी नहीं बड़ेगी नहीं, बड़ेगी नहीं योगमाया को जन्म देते हैं, मईया यशोदा अचेत हो गई, किन्त अपनी सुधभुद खोने वाली वो अकेली नहीं थी, इससे पहले कि कोई नन्धी योगमाया को द्रिश्ट भर कर देख पाता, संपूर गोकुल उनकी गिलकारियों के प्रभाव से गहरी नित्रा में सो योगमाया को जन्म देते हैं, यशोमती हुई निधा, कोख जनीना, लख सकी, समय की ऐसी चाल, समय की ऐसी चाल उधर मत्रा में वसुदेव अचरज में थे, कि नन्हे प्रभु को बंदी ग्रेह से बाहर कैसे निकाला जाए? अब केवल श्री विश्कों की माया है, इनकी सहाइता कर सकती थी. प्रभु की आग्या कापालन, कैसे संभफ होगा? सब पूर्टारा घर, पहरेदारों से भरापड़ा है. झाला जाए?